Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the medicinal chemistry of the tetracyclines antibiotics. तो आज की इस वीडियो पे हम tetracyclines antibiotics को शुरू करने वाले हैं। इस वीडियो पे हम बेसिकली कवर करेंगे basic history and introduction and the basic pharmacology. बात करें इस टॉपिक की तो ये टॉपिक आपके B pharmacy 6 semester medicinal chemistry 3 unit number 1 का चैप्टर नंबर 4 है, इसका लेक्चर नंबर 1 है। And if you want to watch my previous videos regarding the pharmacology or medicinal chemistry for the from 6th semester, you can check description box below or by using this link. इसके अलावा आपको नोट्स चाहिए तो मैं अपने नोट्स www.pharmacyconcepts.in पे अपलोड करता हूँ, वहाँ से आप नोट्स वगैरह कलेक्ट कर सकते हैं। So let start the topic. So tetracycline antibiotics, तो बेसिकली ये भी एक तरीके से एंटीबायोटिक्स है। पिछले वीडियोस में हमने ऑलरेडी कवर कर चुके हैं बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स, जिसमें आते हैं पेनिसिलिन, सिफालोस्पोरिन, मोनोबैक्टम्स एंड कार्बेपेनम। उसके बाद हमने कवर, हमने कवर किया है एमिनोग्लाइकोसाइड्स, जिसमें आते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो ये भी एक तरीके से इन्हीं के क्लास के जैसा ही एंटीबायोटिक्स है, बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं, बट इसका जो mode of action है थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी एंटीबायोटिक्स के कंपेरिजन पे। ये बेसिकली आपके बैक्टीरियोस्टेटिक्स हैं। यहाँ से जब पढ़ने वाले एंटीबायोटिक्स वो होंगे बैक्टीरियोस्टेटिक्स। इससे पिछले वीडियोस में हम जो भी हमने पढ़ा एंटीबायोटिक्स, चाहे वो बीटा लैक्टम्स हो चाहे एमिनोग्लाइकोसाइड्स हो, वो है आपके बैक्टीरियोसिडल। ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग हैं, बट क्लिनिकली इसकी इंपॉर्टेंस थोड़ी सी कम है बाकी एंटीबायोटिक्स के कंपेरिजन पे, क्योंकि इनके जो हार्मफुल इफेक्ट हैं, साइड इफेक्ट्स हैं, बाकी के कंपेयर पे बहुत ज़्यादा होते हैं। ठीक है, हम आगे बात करेंगे ये डिटेल में। तो बेसिकली आपके जो medicinal chemistry है उनमें आपको बेसिक जो पढ़ना है वो है आपका ड्रग की बात करें उसमें आते हैं आपके टेट्रासाइक्लिन, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, क्लोरटेट्रासाइक्लिन, मिनोक्सी, मिनोसाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन। अभी आपने ये ड्रग के बारे में बहुत ज़्यादा सुना होगा। अगर बात करें हम लोग इस करंट ईयर्स की, मतलब हम बात करेंगे अगर 2020, 21 या 19 की, तो कोविड का समय था और कोविड के समय में हम बहुत इस ड्रग का यूज़ किए हैं आपके कोविड के प्रिवेंशन के लिए। बट कितना ये कारगर था कितना नहीं था ये तो अभी फ़िलहाल रिसर्च की बात है, हम बात नहीं करेंगे इसके बारे में। तो चलिए हम बात करते हैं बेसिक history और introduction के बारे में। तो टेट्रासाइक्लिन्स नाम से ही है, tetra means four, cyclins mean cyclic ring. So tetracyclines are the broad broad spectrum bacteriostatic antibiotics. Term से आपका ब्रॉड स्पेक्ट्रम मतलब ऐसे एंटीबायोटिक्स जो कि मल्टीपल ऑर्गेनिज्म, चाहे बैक्टीरिया हो, फंगस हो, आपके वायरस हो, उन पे भी अपना इफेक्ट शो कर सकता है। ठीक है, ग्राम नेगेटिव भी करता है, ग्राम पॉजिटिव भी करता है। उसके अलावा आपके जो और हैं, आपके जो माइकोबैक्टीरिया है, आपके स्ट्रेप्टोमाइसिस हैं, या आपके सॉरी आपके जो प्रोटोजोआस हैं, उनमें भी ये हेल्पफुल, उनको भी ठीक करता है, उनको भी किल करता है। ठीक है, उसके अलावा जो है आपके बैक्टीरियोस्टेटिक्स हैं, मतलब ये जो ड्रग हैं, ये एंटीबायोटिक्स हैं, ये बैक्टीरिया को किल नहीं करते, ये उनके ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं। They do not destroy the bacteria, they only inhibit the growth of the bacterial cell. ठीक है, जो कॉलोनी ग्रोथ है उसको कम करते हैं। And that consist of four फ्यूज्ड हाइड्रोकार्बन रिंग्स, ठीक है, क्योंकि नाम से ही tetra means four, cyclins mean cyclic rings, तो ये रिंग क्या होंगे, हाइड्रोकार्बन रिंग होंगे। यहाँ पे हेट्रो, हेट्रोएटोमेटिक, हेट्रो एरोमेटिक नहीं होगा, ठीक है। जो बेसिक रिंग है ये आपका बेसिक रिंग है जो है आपका ओक्टा हाइड्रोनेप्थासिन न्यूक्लियस, ये क्या है आपका ओक्टा हाइड्रोनेप्थासिन न्यूक्लियस, इसमें आपका रिंग ए से लेकर डी, ये आपका रिंग ए मान चलो, ये बी, ये सी और ये डी, तो ये चार बेसिक रिंग होते हैं जो कि फ्यूज्ड होते हैं, ठीक है। And these are the derived from the soil actinomycetes, the species are the Streptomyces. तो ये भी आपके एमिनोग्लाइकोसाइड्स की तरह एक्टिनोमाइसिटीज के जो स्ट्रेप्टोमाइसिस स्पीसीज हैं उनसे ये हमको ऑब्टेन हुए थे नेचुरली, ठीक है। And active antibacterial spectrum of, of activity of the tetracyclines is very wide, क्योंकि ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, including the gram positive as well as the gram negative bacteria and rickettsia, mycoplasma, chlamydia, spirochetes and some protozoa. तो इन पे ये इफेक्टिव है, ठीक है। And the first member of this class are the discovered in form of in form of chlortetracycline from the Streptomyces aureofaciens and oxytetracyclines from the Streptomyces rimosus as a natural product. याद रखिए जितने भी ड्रग्स हैं उनमें जो दो ड्रग थे आपके क्लोर टेट्रासाइक्लिन और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, ये दो ड्रग नेचुरली अकरिंग ड्रग हैं। इनको हम पहले डिस्कवर हुआ था इनकी, ये आपके मेन ड्रग हैं, शुरुआती दौर पे डिस्कवर्ड हुए थे और ये जिनका सोर्स बेसिकली आपके बैक्टीरिया हैं। इसके अलावा जो टेट्रासाइक्लिन्स हैं वो भी नेचुरल प्रोडक्ट हैं, बहुत सारे जो हैं आगे भी हम पढ़ेंगे सेमी सिंथेटिक ड्रग के बारे में, ठीक है। And in nineteen forties Benjamin Minz Duggar, head of the department of the soil engineer engineering, identified the tetracycline as a therapeutic substance produced by the soil microorganism. At early stage, tetracycline was first originated as the fermentation product of the golden colored soil bacterium named Streptomyces aureofaciens. तो बात करें इसके history की, तो पहले बात करें तो ये जो है फर्स्ट जो है बेंजामिन मिंज ने डिस्कवर किया था, उन्होंने ही आइडेंटिफाइड किया था सॉइल से। और जो आपके अर्ली स्टेज में जो इसका जो आपका प्रोडक्शन है वो फर्मेंटेशन के थ्रू होता है। फर्मेंटेशन के थ्रू बहुत सारे एंटीबायोटिक्स आपके प्रोड्यूस होते हैं, याद रखिए, ठीक है, जो कि गोल्डन कलर्ड सॉइल बैक्टीरियम से होता था। उसका जो नाम है वो है आपका स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरियोफेसियंस, ठीक है। ये बेसिक रिंग है आपके टेट्रासाइक्लिन का, ठीक, याद रखिए कुछ रिंग कॉमन होंगे, नंबरिंग होंगी स्टार्ट यहाँ से वन टू थ्री फोर, ये है आपका फोर ए, फाइव, ये होगा फाइव बी सिक्स, ये आपका सिक्स, क्योंकि यहाँ पॉसिबल नहीं है सिक्स ए, सिक्स है, ये सेवन एट नाइन टेन, ठीक है, ये आपका इलेवन, ये आपका ट्वेल्व या इलेवन ए या टेन ए हो सकता है ना। तो ये कॉमन चीज़ें हैं, इसमें चार रिंग होंगे। जो बॉन्ड है आपके, ये आपका एरोमेटिक रिंग होगा, चारों तरफ ये आपके कॉन्जुगेटेड बॉन्ड से घिरे होंगे, डबल बॉन्ड से घिरे होंगे, ठीक है। और इसके बाद जो रिंग नंबर, रिंग नंबर ये है, इसमें जो है ये मान लो रिंग ए, ये बी, ये सी और ये डी, क्योंकि नंबरिंग स्टार्ट हुआ है यहाँ से, इसलिए ये मान लेते हैं। तो डी रिंग जो है एरोमेटिक होंगे, ठीक। और इस रिंग बी, जो बी रिंग है उस पर जो आपका इलेवन ए और ट्वेल्व के बीच में एक डबल बॉन्ड होगा, याद रखिए। और यहाँ पे डबल बॉन्ड होगा एक, ये होगा आपका वन टू और टू और थ्री के बीच में, ये ही फिक्स है आपका। उसके अलावा जो है आपका ये O H O, O H O, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से होगा। तो कुछ चीज़ें कॉमन होंगी, कुछ चीज़ें हम डेरिवेटिव चेंज कर सकते हैं। मेजरली बात करें हमारे जो आपका सिक्स पोजीशन है, फाइव पोजीशन है, ठीक है, इनमें चेंजेस होते हैं, हम आगे बढ़ेंगे। तो ये बेसिक Structure है आपके टेट्रासाइक्लिन का, ठीक है, जो कि फर्स्ट डिस्कवर हुआ था आपके सॉइल से, ठीक है। And next and later the Pfizer chemist modifying the ring and produce the methacycline. फिर उन्होंने इस रिंग को मॉडिफाइड किया, खासकर इस एरिया को उन्होंने मॉडिफाइड किया। देखिए कैसा होगा, यहाँ पे उन्होंने जो है इस तरीके से बॉन्ड बना दिया, ठीक। और आपका फाइव पे ओ एच है, यहाँ पे फाइव पे क्या है, एच है, ठीक। तो इस दो दो एरिया को मॉडिफाइड करके उन्होंने जो है आपका न्यू ड्रग, आपका सेमिसिंथेटिक डेरिवेटिव मेथासाइक्लिन प्रोड्यूस किया, ठीक। Next Charlie Stephens used the starting material to produce the most remarkable and stable antibacterial drug like the doxycycline, ठीक। फिर चार्ली स्टीफेंस ने इस ड्रग का मीन्स डॉक्सीसाइक्लिन का डिस्कवर किया। फिर बाद में बहुत सारे जो डेरिवेटिव्स हैं वो डिस्कवर होने लगे। तो ये कुछ बेसिक्स पॉइंट्स थे आपके टेट्रासाइक्लिन को लेकर। इससे जो है जीपे पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस, एक आध क्वेश्चन बन सकते हैं कि फर्स्ट डिस्कवरी किसने की थी, ठीक है, कौन सा आपका नेचुरल प्रोडक्ट था जो फर्स्ट अकरिंग था, वो है आपका क्लोर और ऑक्सी, ठीक है। फर्स्ट किसने की थी, आपका बेंजामिन मिंज डगर, ठीक। तो ये सब क्वेश्चन आते हैं। अब आते हैं बेसिक Pharmacology के बारे में। डिटेल्ड Pharmacology की बात करें तो हम Pharmacology में ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आप Pharmacology के प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे आपको डिटेल मिल जाएगा टेट्रासाइक्लिन को लेकर, ठीक है। हम बात करेंगे बेसिक्स के बारे में। तो फर्स्ट बात करते हैं हम लोग drug classification के बारे में। तो इसको हम दो टाइप से क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, एक है आपका नेचुरल, एक है आपका सेमी सिंथेटिक। बात करें नेचुरल की तो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, डेमेक्लोसाइक्लिन, क्लोटेट्रासाइक्लिन और टेट्रासाइक्लिन, ये चार ड्रग आपके नेचुरल अकरिंग है, ठीक। बात करें सेमी सिंथेटिक की, उसमें आते हैं आपका मिथासाइक्लिन, डॉक्सीसाइक्लिन, मिनोसाइक्लिन और मैक्लोसाइक्लिन, ये आपके सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव हैं। बात करें इनके mode of action की, so they inhibit the binding of the T R N A, ठीक। समझिए कैसे, They enter the bacteria by an active transport system absent in the mammalian cells and resistant bacteria. ठीक है, तो इनका जो एंट्री है बैक्टीरियल सेल्स में वो आपके होते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू। इसलिए ये जो हैं हमारे टिश्यूज़ पे, हमारे सेल्स पे या आपके जो बैक्टीरियल रेजिस्टेंस होते हैं उन पे ये आपके इंटर नहीं कर पाता और उनको उतना अफेक्ट नहीं कर पाता। ठीक है, and inhibit the protein synthesis. इसके अलावा क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। ठीक, by preventing the attachment of amino acyl tRNA to acceptor site of the mRNA ribosomal complex. जो आपका कॉम्प्लेक्स है, हम आगे बात करेंगे, जैसे कि ये देख लेते हैं, ये बेसिकली एमआरएनए कॉम्प्लेक्स है, या आपका ये आरआरएनए है, या आपका एमआरएनए है, जिसमें होते हैं कोडॉन्स होते हैं। जो टीआरएनए है उसमें होते हैं एंटीकोडॉन्स होते हैं। जब टीआरएनए ए साइट पे जाके बाइंड होता है एमआरएनए पे तो बनता है एंटीकोडॉन कोडॉन सीक्वेंसिंग होता है और एक आपका एमिनो एसिड जो है बनता है। लेकिन जो टेट्रासाइक्लिन्स हैं वो आपके कम्पीट करता है इससे टीआरएनए से और इस चीज़ को ब्लॉक कर देगा। ब्लॉक होने की वजह से जो टीआरएनए है वो बाइंड नहीं कर पाएगा, वो बाइंड नहीं होगा तो फर्दर आपका एमिनो एसिड नहीं बन पाएगा। ठीक, तो इस तरीके से काम करता है। और ये भी काम करता है कहाँ पे, थर्टी एस राइबोसोमल यूनिट पे। जो एमिनोग्लाइकोसाइड्स हैं जिसमें आते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन और आपका जो tetracycline है, सॉरी आपका जो टेट्रासाइक्लिन है वो काम करते हैं आपके थर्टी एस राइबोसोमल यूनिट पे, याद रखिए। ठीक, and, and although primarily is the bacteriostatics, ठीक है, ये प्राइमरली जो हैं आपके क्या हैं, बैक्टीरियोस्टेटिक्स हैं, but in some bacterias against some sensitive strains of the S pyrogens, sorry, pyogenes and the pneumococcus, their action is the bactericidal. ये कुछ बैक्टीरिया जैसे कि बात करें पायोजेंस की या न्यूमोकोकस की, उन पे ये बैक्टीरियोसिडल एक्शन शो करते हैं, याद रखिए। And the binding of the aminoacyl tRNA and binding of the tetracyclines at the ribosomal subunit या, uh, binding sites both require the magnesium ion. ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है जी पेट के हिसाब से। ठीक है, टीआरएनए और एमआरएनए का जो बाइंडिंग है या फिर टेट्रासाइक्लिन हो या एमआरएनए का बाइंडिंग हो, उनमें मैग्नीशियम का बहुत बड़ा रोल होता है। मैग्नीशियम ऐसे कोफैक्टर की तरह काम करता है। अगर क्वेश्चन ऐसे तरीके से आता है कि अगर जो है मैग्नीशियम आयन की कमी हो किसी, किसी बॉडी के अंदर में तो कौन से एंटीबायोटिक्स की एक्टिविटी कम होगी, तो वो होगा आंसर आपका टेट्रासाइक्लिन्स, याद रखिए। ठीक, क्लियर। चलिए ये आपका हो गया mode of action. अब आते हैं थेरेपेटिक यूज़ के बारे में, क्या इनके यूज़ हो सकते हैं। यूज़ तो बहुत सारे हो सकते हैं बट क्लिनिकली इंपॉर्टेंस कम है क्योंकि इनकी जो टॉक्सिटी है वो हाई है। It is use in the cholera, chlamydia infection, gonorrhoea, syphilis, acne, rickettsia infection, brucellosis, shigellosis, amoebic dysentery, bipolar, bipolar disease, lepto, leptospirosis, Lyme, Lyme disease, louse borne disease, relapsing fever, necro, uh, Nocardiosis, melioidosis, chronic bronchitis, बहुत सारे इनके यूज़ हैं, लेकिन क्लिनिकली इंपॉर्टेंस बहुत ही कम है क्योंकि इनके साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं। मैं इसलिए बोल रहा हूँ बार बार क्योंकि ये जो साइड इफेक्ट्स हैं वो आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ये आपके जी पेट में आते हैं। याद रखिए एंटीबायोटिक्स जितने भी चैप्टर हैं या बात करें एंटी माइक्रोबियल एजेंट के, उनके यूज़ उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितने कि उनके साइड इफेक्ट्स, क्योंकि सारे एंटीबायोटिक्स का जो यूजेस है ऑलमोस्ट सिमिलर है। सभी कहीं ना कहीं इन्फेक्शन में यूज़ होते हैं, चाहे वो आरटीआई हो, यूटीआई हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, लंग इन्फेक्शन हो, ठीक है। लेकिन जो साइड इफेक्ट्स है वो स्पेसिफिक होते हैं। बात करें पेनिसिलिन की, उस पर होते हैं जरिस हेक्सिमर रिएक्शंस, बहुत ही एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं। बात करें हम लोग एमिनोग्लाइकोसाइड्स की, उनमें होते हैं ऑटोटॉक्सिक नेचर, आपकी हियरिंग प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन बात करें टेट्रासाइक्लिन्स की, तो सारे, जैसे कि बात करें हम लोग diarrhoea, it may cause diarrhoea, it may cause oesophageal ulceration, it may cause temporary inhibition of the long bone growth in infant, ठीक है। ये आपके बच्चों के बोन को ग्रोथ को इन्फेंट करते हैं। उसके अलावा जो डिस्कलरेशन है आपके टीथ का, दांत का जो पीलापन आता है वो भी इसकी वजह से ही आता है। इसके अलावा आपका नेफ्रोटॉक्सिक है, ये आपका fatty liver in pregnancy cause करता है, मीन्स ये आपके हिपेटोटॉक्सिक भी है, ठीक है। सुपर इन्फेक्शन कॉज करता है। अब ये क्या है टर्म सुपर इन्फेक्शन, हम आगे बात करेंगे। इसके अलावा आपका Jarisch Herxheimer reactions means allergic reactions and the photo sensitivity, ठीक। सुपर इन्फेक्शन क्या है, वर्ड है आपका सुपर इन्फेक्शन, ठीक। ये जो बैक्टीरिया है, ये सॉरी ये जो एंटीबायोटिक्स है टेट्रासाइक्लिन्स, वो एक तरीके से ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स है। ये हर बैक्टीरिया को किल कर सकता है, चाहे नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो या कोई और हो। तो हमारे बॉडी के अंदर में हमारे जो गट है, हमारी जो जीआईटी है, उसमें भी आपके गुड बैक्टीरियाज होते हैं जिसको बोलते हैं माइक्रोबियल फ्लोरा। अब ये जो एंटीबायोटिक्स हैं उनको भी किल कर सकता है। उनको भी किल करने की वजह से जो गुड बैक्टीरिया से जो केमिकल्स बनते हैं, शायद केमिकल का नाम याद नहीं है, मैंने बायोलॉजी में डिस्कस किया होगा, तो खास मेरे ख्याल से पायरोन्स वगैरह हैं, तो वो जो हैं वो उनमें एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी होती है, वो इन्फेक्शन को रोकते हैं। तो वो जो माइक्रोबियल गुड बैक्टीरियाज हैं वो अपना काम नहीं कर पाते हैं, वो एक केमिकल्स प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से जो सेकेंडरी इन्फेक्शन है दूसरे बैक्टीरियाज की, दूसरे वायरसेस के, दूसरे आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म के इन्फेक्शंस के चांस बढ़ जाते हैं, इन्हेंस बढ़ जाना, इसलिए क्या है आपका सुपर इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, ठीक। तो ये हो गए इसके बेसिक Pharmacology. नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे structural activity relationship of the tetracycline, ठीक। हम इसके एस ए आर को डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में। So if you like my videos, please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment on the comment section that motivates me for the coming videos. In last, thank you, keep watching.